नमस्कार, आयुष्मान भव में बहुत बहुत अभिनंदन आपका, हार्दिक स्वागत आपका। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi और रात 10 बजे लाइव हमसे डेली जुड़ते हैं आप। एक और अनुरोध, आप अपने क्षेत्र के किसी भी धन से हीन बालक जो पढ़ाई में पिछड़ रहा हो उसकी शिक्षा में मदद के लिए हमसे संपर्क कर सकते हैं। नंबर जो आपके सामने फ्लैश हो रहा है उसी पर बता करके शुरुआत करेंगे आज के कार्यक्रम की। तो दिनांक 19 मार्च को पैदा हुए लोगों को सबसे पहले हमारी तरफ से शुभकामनाएं और बहुत सारी बधाइयां। निश्चित रूप से आप बहुत आज भाग्यशाली हैं। चंद्रमा उत्तराषाढ़ और श्रवण दो दो नक्षत्रों में आज संचरण करेगा। दो बज के अड़तालीस मिनट तक उत्तराषाढ़ है, इसके बाद श्रवण नक्षत्र है। चंद्रमा का दो दो नक्षत्रों में रहना यह भी अपने आप में ऐतिहासिक है, यह भी अपने आप में ऐतिहासिक है कि दो नक्षत्र चंद्रमा संचरित हो। तो आज दो महादशाओं का समावेश, छह महीना एक महादशा, छह महीना एक महादशा। पढ़ाई शुरुआत बहुत अच्छा होगा, शिक्षा क्षेत्र में दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन बाद में परेशानियां बढ़ जाएंगी। कुछ न कुछ मुश्किल, कुछ न कुछ परेशानी अचानक से बढ़ा देती है। अनुकूलता नहीं है शिक्षा क्षेत्र में। <coughs> दिनांक 19 मार्च को पैदा हुए लोगों के लिए मई जून के बाद कहीं नई जगह एडमिशन और फिर जो रिजल्ट आएगा वो बहुत पॉजिटिव आएगा। जुलाई अगस्त जबरदस्त समय रहेगा। सितंबर अक्टूबर थोड़ी सी मुश्किल बढ़ सकती है। दिनांक 19 मार्च को जन्म पाए लोगों के लिए कुछ प्रभाव अचानक कष्ट दिखा रहा है, कुछ प्रभाव अचानक कष्ट दिखा रहा है। व्यापारिक दृष्टिकोण से उन्नति के संकेत मिलेंगे, नए नए रिस्क लिए जा सकते हैं। आज पार्टनरशिप समझ लीजिएगा कि इस वर्ष थोड़ा सा मुश्किल में डाल सकती है। मई जून से लेकर के सितंबर अक्टूबर के बीच का समय जब शनि और बृहस्पति वक्री पोजीशन पे रहेंगे, मुश्किलें अचानक से कुछ इसी प्रकार की बढ़ सकती हैं। यह दोष, यह परेशानी गंभीर रूप ले सकता है।
कुछ तनाव की स्थिति नवंबर दिसंबर के बाद फरवरी तक हो सकती है। मार्च का महीना बिजनेस के लिहाज से बहुत अच्छा रहेगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए मई जून में परिवर्तन का समय दिखाई दे रहा है। मई जून आपके लिए परिवर्तन का समय लेकर आएगा। जुलाई अगस्त परेशान करेगा, बॉस चेंज होगा, फिर सब ठीक होगा। अक्टूबर से दिसंबर का समय मानसिक कष्ट का रहेगा। जनवरी और फरवरी प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए फिर एक बड़ा परिवर्तन लेकर आएगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए समय अनुकूलता का परिणाम बताएगा जब आप प्रमोट होंगे मई से जून के बीच में। पुलिस आदि विभाग के लोगों के लिए समझ लीजिए कि अप्रैल भी महा रामबाण रहेगा, मंगल उच्चस्थ रहेगा, जो कि बेहद सकारात्मक होने जा रहा है। आंतरिक कष्ट कुछ बढ़ सकता है। दिनांक 19 मार्च को पैदा हुए लोगों के लिए कुछ तकलीफ बढ़ाने वाला रहेगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए वर्कलोड सितंबर नवंबर के बीच में अचानक से बढ़ेगा, मुश्किल में आएंगे आप, ध्यान दीजिएगा। वाहन का सुख मिलेगा आपको दिसंबर से जनवरी के बीच में। कोई बड़ा सपना आपका पूरा होगा फरवरी में भी। दाम्पत्य जीवन सुख रहेगा, सुखी रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सुख भी रहेगा और आप लोग सुखी भी रहेंगे। हाँ, बीच में थोड़ा बहुत उठापटक तो खैर होता है, लेकिन कभी भी पूरे वर्ष में ऐसा अवसर नहीं आएगा कि बहुत क्रिटिकल कंडीशन आ जाए आप लोगों के बीच में। थोड़ा बहुत दोस्ती यारी को लेकर के संजीदा रहेंगे तो सब कुछ बहुत इजी रहेगा। बड़े बुजुर्गों का बात माने। घूमने टहलने का कार्यक्रम अगर बनाना होगा दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के साथ, तो अक्टूबर से फरवरी का समय ठंडी का, सर्दी का बहुत अच्छा रहेगा। संतान का सुख जुलाई और मार्च में संभव है। Love life, संबंध विच्छेद होते होते संभाल लेंगे आप। अवसर जुलाई में भी आएगा, फरवरी मार्च में आएगा। बाहरी लोगों का हस्तक्षेप बहुत ज़्यादा रहेगा, जिससे बच पाना लगभग नामुमकिन सा लगेगा।
उपाय क्या करना चाहिए आपको बताएंगे। पहले लव लाइफ के बाद अब स्वास्थ्य के बारे में <coughs> बता देते हैं। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम बुखार तो पूरे वर्ष रह रह करके परेशान करेगा। चोट चपेट की संभावना मई, जुलाई और सितंबर के आसपास में दिखाई देगा। स्वास्थ्य, लीवर, किडनी, बृहस्पति, यकृत, लीवर का कारक नीचस्थ बहुत परेशान करेगा। जो भी अल्कोहलिक लोग हैं उनको तो समझ लीजिए कि बस पूछिए मत। क्या उपाय करना चाहिए बताएंगे, पहले और बता देते हैं दो चार पॉइंट। एक्सीडेंटल प्रॉब्लम मई, अगस्त और नवंबर। किन्हीं दो बुजुर्गों को दवा का दान करके तीन बच्चों को भोजन करा दीजिएगा। मान लीजिए किसी छोटे बच्चे का आज बर्थडे है तो उसकी जगह उसके माता पिता करा दें भोजन, बड़ा पुण्य मिलेगा। जिनकी आज शादी की सालगिरह है, काला धागा अपने सर से वार कर किसी पीपल के पौधे में पति पत्नी दोनों बांध दें। एक का धागा दोनों लोग हाथ लगा दे पत्नी, और दोनों के सर से एक का धागा वार तीन तीन बार उल्टा। ये शादी की सालगिरह जिनकी आज सेलिब्रेट करेंगे 19 मार्च को। आज तो इस बार महाशुभ दिन भी है, पाप मोचनी एकादशी है, तो उपाय करना और भी ज़्यादा कारगर होगा। Thank you so much, आभार है आप लोगों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। गाजियाबाद मुलाकात कर सकते हैं, नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेंसी ले सकते हैं, वो भी नंबर आपके सामने फ्लैश हो रहा है। समय का लाभ उठाएं, कोरोना से बचें और बचाएं, ज्योतिषीय कंसल्टेंसी ले जाएं। Thank you so much, keep smiling, love you all, take care. Shri Krishna, Shri Radhe.